कोविड-19 की महामारी के खिलाफ हिमालय जैव संपदा प्रौद्योगिकी संस्थान आईएचबीटी प्रदेश ही नहीं अपितु देश के अन्य राज्यों की भी मदद कर रहा है। संस्थान ने उड़ीसा के लिए 50 टन खाद्य सामग्री तैयार करके भेजी है। इस खाद्य सामग्री को रेडी टू ईट तकनीक से तैयार किया गया है और टीन के डिब्बों में बंद किया गया है। इस तकनीक के तहत खाना लगभग एक वर्ष तक खराब नहीं होता है। उड़ीसा से इस संदर्भ में संस्था को मदद के लिए आग्रह किया गया था। इसके बाद संस्था ने विशेष तौर पर खाद्य सामग्री को तैयार करवाने के लिए कर्मियों की ड्यूटी भी लगा दी थी। आपको बता दें कि इससे पहले भी संस्थान ने 2018 में केरल में आई बाढ़ के दौरान डिब्बाबंद भोजन भिजवाया था, जिस कारण पीड़ितों की व्यापक मदद हो सकी थी। इसी तरह मई 2019 में देश में आए चक्रवात तूफान से हुए नुकसान के बाद प्रभावित राज्यों के लिए वहां की जनता को भी मदद भेजी थी। उस दौरान उड़ीसा में संस्थान ने एक लाख यूनिट डिब्बाबंद खिचड़ी भेजी थी। सीएसआईआर हिमालय जैव संपदा प्रौद्योगिकी संस्थान एक प्रमुख संस्थान है जो कृषि विज्ञान, जैविक प्राकृतिक उत्पाद, रसायन विज्ञान, खाद्य और उच्च गुणवत्ता के जैसे क्षेत्र में अनुसंधान के लिए विख्यात है। संस्था के निदेशक डॉक्टर संजय कुमार ने बताया कि कई प्रदेशों में एक दूसरे राज्य के मजदूर फंसे हुए हैं। ऐसे में खाद्यान्न की किल्लत होना स्वाभाविक बात है, क्योंकि संस्थान के रेडी टू ईट तकनीक उपलब्ध है तो हमने 50 टन खाना उड़ीसा भिजवाया है, जिससे वहां गरीब लोग और मजदूर को रेडी टू ईट और पौष्टिक खाना मिल सकेगा। उड़ीसा के अलावा उन्होंने प्रदेश के कुछ पंचायतों को भी खाद्य सामग्री वितरित की है। उन्होंने बताया कि स्थानीय प्रशासन को भी खाद्य सामग्री, हैंड सैनिटाइजर व अन्य सामग्रियाँ दी गई हैं। संस्थान अपने स्तर पर प्रयासरत है कि कोविड-19 की महामारी में लोगों की सहायता कैसे की जा सके।
कोविड-19 महामारी में अभी आप देख रहे हैं कि कई प्रदेशों में इमिग्रेंट्स आए हुए हैं, कई जगह लेबर्स फंसे हुए हैं, कई हमारे मजदूर भाई जो देश और प्रदेश की उन्नति में अपना योगदान देते हैं वो जगह जगह फंसे हुए हैं। ऐसे समय में खाद्यान्न की किल्लत होना एक स्वाभाविक है और खाद्य पदार्थ की किल्लत होना स्वाभाविक है। क्योंकि संस्थान के पास रेडी टू ईट टेक्नोलॉजी उपलब्ध थी तो हमने करीब 50 टन खाना उड़ीसा भिजवाया है, जिससे कि वहाँ पे जितने भी माइग्रेंट्स हैं, जितने भी वहाँ के जो मज़दूर भाई हैं, कम से कम उनको रेडी टू ईट और पौष्टिक खाना मिल सके। साथ ही साथ उड़ीसा के अलावा भी हमने आसपास अपने प्रदेश में जो हमारे माइग्रेंट्स थे तो कुछ पंचायतों को हमने खाना दिया। हमने एसडीएम साहब के माध्यम से यहाँ पे जो लोग हैं उनको रेडी टू ईट फूड के हमने कुछ केस दिए उनको, और हम प्लान कर रहे हैं थोड़े दिनों के बाद करीब दस हज़ार डिब्बे हम इनको और देंगे, जिससे कि जहाँ पे भी रेडी टू ईट फूड की ज़रूरत है कम से कम वो लोगों को मुहैया करा सके। संस्थान अपने स्तर पे प्रयासरत है कि कोविड-19 महामारी में हम लोगों की मदद कैसे करें। जैसे हमने सैनिटाइज़र की टेक्नोलॉजी डेवलप करी और पाँच हमने एंटरप्रेन्योरशिप डेवलप किए, साथ ही साथ हमने सैनिटाइज़र प्रशासन को भी दिया एसडीएम साहब के माध्यम से, हमने माननीय मुख्यमंत्री जी के ऑफिस में भी पहुंचवाया, हमने माननीय स्पीकर जी के घर पे भी पहुंचवाया, जिससे कि वो लोगों को बांट सके और ज़रूरत पड़ने पर वो उन्हें एक डिपेंडेबल सोर्स का के बारे में पता हो। तो संस्थान अपनी ओर से काफ़ी प्रयासरत है। साथ ही अभी हमने फुट ऑपरेटेड कुछ टैप्स भी दिए हैं एसडीएम ऑफिस में, हमने वॉश बेसिन भी लगवाई हैं और हम चाहेंगे कि समय के साथ ये हम कुछ अपने टांडा मेडिकल कॉलेज में, अपने हॉस्पिटल्स में ऐसी foot operated wash wash basins, foot operated taps ये लगाएँ, जिससे कि लोगों को हाथ से ना छूना पड़े, क्योंकि ये महामारी हाथ से फैलती है। जब भी आप नल खोलें तो नल को छूना ही पड़ेगा, सिर्फ पैरों से काम चल जाएगा।